नमस्कार, शुभ सायकाल दोस्तों। UNSC United Nation Security Council के सेशन के दौरान भारत ने अपनी बात को दोहराया और कहा है कि there is no alternative to two state solution between Israel and Palestine. क्या है टू स्टेट सॉल्यूशन, क्यों है ये israel फिलिस्तीन के बीच में क्या विवाद है, आज पूरी लंबी चर्चा करूंगा तो पूरा स्पष्ट करूंगा क्या समस्याएं हैं, कोशिश करूंगा कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। देखते हैं एक और न्यूज, यूएनएससी के मनी कंट्रोल की न्यूज है और मैं आपको बता देता हूं कि छोटा सा इस न्यूज में INDIA ने कहा क्या है। INDIA ने एम्फेसाइज किया है कि there is no alternative, कोई विकल्प नहीं है टू स्टेट सॉल्यूशन का बिटवीन israel एंड फिलिस्तीन, और जो पीस प्रोसेस है दोनों के बीच की उसे आप पीछे नहीं रख सकते, उसे कंटिन्यू करना जरूरी है, क्योंकि जो गाजा क्षेत्र है वहां पर, गाजा क्षेत्र कहाँ है पूरी ज्योग्राफी क्लियर करूंगा, एक एक चीज बताऊंगा स्पष्ट रूप से, don't worry. उसके बीच में जो पीस, वहां जो हिंसक गतिविधियां हो रही है, जो टेंशन रेज हो रही है, उसको बचाने के लिए इसका एकमात्र उपाय है। मैं आपको बता दूं ये जो स्टेटमेंट आया जो हमारे विकास स्वरूप जी हैं, सेक्रेटरी हैं एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री में UN United Nation Security Council के अंतर्गत, उन्होंने फिलिस्तीन इश्यू पर ये अपना स्टेटमेंट दिया थर्सडे को। और INDIA ने मई 20 को, 20th मई ऑफ 2021 को जो सीज फायर हुआ था उस अरेंजमेंट को एक्सेप्ट करने या फिर जो उसको ऑनर करने की बात की है, जिससे कि इंश्योर किया जा सके कि सिचुएशन और खराब नहीं होती। अब बात करते हैं कि एक्चुअली टू स्टेट सॉल्यूशन है क्या। टू स्टेट सॉल्यूशन जो है वो बहुत ही कई दशकों से एक प्राइमरी फोकस पे रही हुई गतिविधि है और इस थ्योरी के अनुसार बात यह है कि फिलिस्तीन और israel दो अलग-अलग देश बनाए जाएं, दो अलग-अलग लोगों के लिए, two different people, two different states. United Nations का एक रिजोल्यूशन है और इस, इसमें थ्योरी के अनुसार क्या होगा कि israel की जो सुरक्षा की बात है, सिक्योरिटी की बात है, वो भी विन विन पोजीशन होगी, और जिससे कि Jewish demographic majority, demographic majority का मतलब है भौगोलिक आधिक्य, जो सिनाई पेनिनसुला है उसके बारे में मैं दिखाऊंगा आपको, उसमें आधिक्य जो है, भौगोलिक अधिकता जो है वो ज्यूइश लोगों के पास होगी और फिलिस्तीन को भी एक स्टेट दिया जाएगा, एक स्टेट बनाया जाएगा फिलिस्तीन को भी। तो ये है टू स्टेट सॉल्यूशन। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि 1991 का जो मैड्रिड पीस कॉन्फ्रेंस था उसमें टू स्टेट सॉल्यूशन को एग्री किया गया था to resolve the Israel Palestine conflict. United Nations का इसके साथ साथ ये भी मानना है कि केवल और केवल ये टू स्टेट जो सॉल्यूशन है वो ही israel और फिलिस्तीन के बीच में सस्टेनेबल पीस को लाकर ला सकता है। अब इसमें हम बात करते हैं कि इशू क्या है। इशू है ज्योग्राफी का एक बहुत बड़ा इशू है, उसके अलावा जो जियोपॉलिटिकल इशू है, जो नेशनल इश्यूज है, वो सारे मैं कवर करूंगा। सबसे पहले देखते हैं जियोपॉलिटिकल इशू। टेरिटोरियल पजल क्या है। टेरिटोरियल पहली पजल है वेस्ट बैंक क्या है, गाजा क्या है और गोलन हाइट्स क्या है, ये तीनों देखिए। सबसे पहले ये है गोलन हाइट्स। UPSC ने प्री में इधर 2016, 2017, 2016 और सेकंड 17 में ये क्वेश्चन पूछा था प्री का एग्जाम है। आप देखिए ये जो इलाका है ये फेवरेट इलाकों में से आता है UPSC के, तो प्लीज यहाँ की ज्योग्राफी पे ध्यान दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि हाइफा का INDIA से क्या रिलेशन और क्यों इंपॉर्टेंस रखता है ये। तो ये हो गई आपकी गोलन हाइट्स, ये हो गया आपका वेस्ट बैंक। ये ध्यान दीजिए कि ये israel के ईस्ट में है, फिर भी इसे वेस्ट बैंक कहा जाता है। कंफ्यूज मत होना कि वेस्ट बैंक है तो वेस्ट में होगा। ये है गाजा स्ट्रिप, गाजा सिटी, जहां पे हमास ऑपरेट करता है, जहां से ये है डेड सी। डेड सी के साथ बॉर्डर देख लीजिए, जॉर्डन का है, israel का है, वेस्ट बैंक का, तो ये ध्यान रखिएगा ये जो बॉर्डर बना रहे हैं। साथ ही साथ ये है तल अवीव, क्या इंपॉर्टेंस है ये कमेंट कीजिए। और ये है होली साइट जेरूसलम बेथलेहम, यहाँ किन किन रिलीजन्स की इंपॉर्टेंस प्लेस है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो ये तीन जगह मैंने आपको क्लियर कर दी। ये देखिए वेस्ट बैंक की मैंने आपको बात बता दिया कि 1967 में वेस्ट बैंक पे israel ने कंट्रोल कर लिया था और उसकी जो एक मेजर सिटी है वो है रामल्ला। मैं ये देखिए दिखा देता हूं, ये रही रामल्ला, ठीक है। इसके आगे देखते हैं कि ये West Bank sandwich between Israel and Jordan है, ये मैंने आपको दिखा दिया है। गाजा स्ट्रिप कहाँ है ये भी मैंने आपको बता दिया। ओस्लो पीस प्रोसेस क्या है इसके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगा, थोड़ा सा वेट कीजिए। और गोलन हाइट्स मैंने आपको बता दिया है कि अब ये यूएसए ने हाल ही में इसको ऑफिशियली रिकॉग्नाइज किया जेरूसलम एंड गोलन हाइट्स को as a part of Israel. कौन से ईयर में किया है, किसके शासन का, मतलब कब प्रेस, कौन प्रेसिडेंट था, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अब अपन चलते, ये तो था टेरिटोरियल इश्यूज, इनको सॉल्व करना टफ है। इसके साथ साथ अब मैं बताता हूं आपको इसराइल फिलिस्तीन कॉन्फ्लिक्ट शुरू कहां से हुआ है। अगर हम इस कॉन्फ्लिक्ट के बीच देखें तो ये शुरू होते हैं 1917 के टाइम पे, जब ब्रिटिश फॉरेन सेक्रेटरी जो थे आर्थर जेम्स बेलफोर, उन्होंने सपोर्ट किया ब्रिटेन की तरफ से ज्यूइश नेशनल होम के लिए, और कहां पे, फिलिस्तीन में, अंडर बेलफोर डिक्लेरेशन। ये वो बीज हैं जहां से ज्यूइश नेशनलिज्म के बीज एक तरीके से भौगोलिक क्षेत्र से जुड़ के शुरू हुए। लेकिन इस जो बेलफोर डिक्लेरेशन था उसमें जो नॉन ज्यूइश लोग थे उनके राइट्स को ध्यान नहीं दिया गया, और इससे जो अरब मतलब नॉन ज्यूइश हैं उनके माध्यम से एक प्रोलॉन्ग्ड वायलेंस एक्टिविटी शुरू हुई। और जब ब्रिटिश कंट्री या ब्रिटिश जो आर्मी थी वो अरब और ज्यूइश के बीच में जो वायलेंस है उसका कंट्रोल नहीं कर पाई, तब की कब की बात है देखिए 1948। आप याद करिए कि 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुई है। ब्रिटेन पावर के रूप में सेना के साथ, नौसेना के साथ कमजोर है, अमेरिका का उदय हो चुका है, यूरोपियन कंट्रीज डूब कम काफी ज्यादा कमजोर हो चुकी हैं। साथ ही साथ फाइनेंशियली भी ब्रिटेन इतना ताकतवर नहीं रहा कि वो ऐसी जगहों पे इन्वेस्टमेंट बताए रखे, कॉलोनाइजेशन कमजोर हो गया है। इसी कारण इनमें से ये वो कुछ कारण है जिससे कि कॉलोनाइजेशन कमजोर हुआ। तो ऐसे समय में ब्रिटेन ने फिलिस्तीन से अपनी फोर्सेस हटा ली और वो जो वायलेंस था वो कंटिन्यू रखा गया। और उसने क्या कहा कि ये अब रिस्पॉन्सिबिलिटी इसको रिजॉल्व करने की किसकी है, जो उस समय यूनाइटेड नेशन नई जो संस्था बनी थी उसकी है। यूनाइटेड नेशंस ने क्या प्लान बनाया, उसने बताया कि दो हम एक इंडिपेंडेंट स्टेट बना देते हैं, एक जूइश की स्टेट बना देते हैं और एक अरब स्टेट बना देते हैं फिलिस्तीन में। लेकिन उस समय जूइश ने तो ये फिलिस्तीन का जो एक्सेप्ट, इस सिस्टम को एक्सेप्ट कर लिया, बट जो पार्टीशन था वो अरब्स ने एक्सेप्ट नहीं किया। अब में क्या हुआ कि जूइश जो लोग थे उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि israel एक इंडिपेंडेंट कंट्री। इससे जो सराउंडिंग अरब कंट्रीज थी उनके साथ उसकी लड़ाई होना शुरू हो गई और अटैक हुआ। और फाइनली इस वॉर के एंड में israel ने लगभग 50% और जो टेरिटरी थी, मैं अभी आपको मैप में दिखाऊंगा कि क्या कन्वर्जन आया है year by year, decade by decade उस डेमोग्राफी में israel के कंट्रोल करने में। तो israel ने 50% उस लोकेशन को कंट्रोल कर लिया और जो एनविजन यूएन पार्टीशन प्लान था उससे ज्यादा था। ये ध्यान दीजिए, 1948 में ही उसने यूएन ने जो अप्रूव किया था प्लान की जूइश एक कंट्री होगी, उससे ज्यादा उसने कंट्रोल कर लिया। अब जॉर्डन ने वेस्ट बैंक को कंट्रोल किया और जेरूसलम जो होली साइट थी और जो गाजा स्ट्रिप थी उसको इजिप्ट ने कंट्रोल किया थी। ध्यान दीजिए, फिर मोर देन 50% israel ने कंट्रोल किया, वेस्ट बैंक जॉर्डन ने कंट्रोल किया और गाजा स्ट्रिप और जेरूसलम की जो होली साइट्स थी वो इजिप्ट ने कंट्रोल की। 1964 में क्या हुआ कि फिलिस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन एक संस्था थी, बहुत इंपॉर्टेंट संस्था है, यासिर अराफात जी इससे संबंधित हैं, इसलिए आगे बताऊंगा क्या होती है कहानी। तो उसकी उसकी स्थापना हुई और 1967 में एक 6 डे अरब इजरायली वॉर जो थी शुरू हुई। ये वॉर का क्या इंपॉर्टेंस है इस पर मैं एक दिन कभी अलग से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन आज मैं इतना सा बता देता हूं कि उस समय israel ने सीरिया से गोलन हाइट्स, वेस्ट बैंक और ईस्ट जेरूसलम था वो जॉर्डन से, और जो सिनाई पेनिनसुला और गाजा स्ट्रिप थी वो इजिप्ट से अपने कब्जे में कर ली। अब चलते हैं आगे। अब आगे ये देखिए, ये वो मैप दिखा रहा हूं, ये 1946 में आप स्टेटस देखिए, जो व्हाइट कलर है वो है जूइश लैंड या फिर इजरायली लैंड, और जो ग्रीन कलर है वो है फिलिस्तीनियन लैंड। आप ये देखिए 1946 में फिलिस्तीन का लैंड कितना ज्यादा, ये जो पूरा एरिया उसमें, और israel का या फिर जो जूइश लैंड हो कितना कम है। बट 1947 यूएन जो प्लान था उसमें देखिए आप israel का ये इलाका दिया गया था ये, और जो डार्क ग्रीन है वो इलाका था फिलिस्तीन का। बट इसके बाद मैंने आपको बताया 1948 की जो वॉर हुई थी उसमें 50% से ज्यादा israel ने कैप्चर कर लिया। तो अब ये 1967 की स्टेटस देखिए आप, ये है गाजा स्ट्रिप, ये है वेस्ट बैंक और यहां पड़ता है ये गोलन हाइट्स।
अभी वर्तमान में ईयर 2010 में अगर मैं देखूं तो आप ये देखिए गाजा स्ट्रिप के भी कई जगह israel का कब्जा है। ये जो वेस्ट बैंक था इसमें भी फिलिस्तीनियंस बहुत लिमिटेड रह गए हैं और गोलन हाइट्स तो israel के कंट्रोल में है ही है पूरी तरीके से। तो ये ईयर बाय ईयर लगभग डेकेड बाय डेकेड israel ने अपनी जो डेमोग्राफी, जो जियोग्राफी थी उसमें काफी ज्यादा कंट्रोल किया और वो लगभग 90% तक अप्रूव, आप मानिए कि 90% तक जो लोकेशन है, ज्योग्राफी है, उस पर अब israel का कंट्रोल है। And this is the problem two states में कि अब इन टू स्टेट्स में अभी देखिए गाजा स्ट्रिप अलग है, ये फिलिस्तीन वाला इलाका अलग है, गोलन हाइट्स अलग है, इसको दो स्टेट्स में बांटना it's a very tough thing. कि 1975 में पीएलओ को यूएनओ ने ऑब्जर्वर स्टेटस दे दिया और इससे हुई दिक्कत। इससे दिक्कत जो हुई उसको कैंप डेविड अकॉर्ड था 1978 में, उस वो निर्माण किया गया और मिडिल ईस्ट में पीस के लिए बनाया गया था, जो कि यूएस के तत्वाधान में क्लियर हुआ। But this however remain unfulfilled, वो काम नहीं हो पाया। 1981 में मैंने आपको बताया कि effectively annexes Golan but this is not recognised by UN states. जो गोलन उसने कब्जा तो कर लिया लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स या अदर जो इंटरनेशनल कम्युनिटी थी उन्होंने उसको मान्यता नहीं दी और स्वीकार नहीं दिया। अब आती प्रॉब्लम शुरू। 1987 में हमास की होती है स्थापना, जो कि इजिप्ट का मुस्लिम ब्रदरहुड है, उसका एक वायलेंट ऑफशूट है, मतलब हिंसक गतिविधियों करने वाला एक संगठन है। उसने क्या किया, to raise the banner of Allah over every inch of Palestine. फिलिस्तीन जो पूरा फिलिस्तीन था, ये देखिए, ये जो फिलिस्तीन की मैं बात कर रहा हूं, इस पूरे फिलिस्तीन में उसने कहा कि अब हम अल्लाह या फिर जो भगवान है उनके, उनका बैनर खड़ा करेंगे थ्रू वायलेंट जिहादी। ध्यान रखिए, हिंसक गतिविधियां, उनका जो मेन मेन टारगेट था वो था हिंसक जिहाद के माध्यम से उन्हें अप्रूव करना था। 1987 में israel द्वारा जो ऑक्यूपाइड टेरिटरीज थी वेस्ट बैंक में और गाजा में, मैं दोबारा दिखा देता हूं, ये है वेस्ट बैंक और ये है गाजा स्ट्रिप। तो इन जगह जो जो ऑक्यूपाइड टेरिटरीज थी वहां पे इंटीफाडा, इंटीफाडा एक मतलब फिलिस्तीनियों द्वारा आंदोलन करना, तो ये दो हो चुके हैं। फर्स्ट इंटीफाडा हुआ 1987 में और ये एक स्मॉल वॉर में कन्वर्ट हो गया between Palestinian militants and the Israeli army. Jordan ने अपने सारे जो डिमांड थे या जो टेरिटोरियल क्लेम थे वो ऑफ वेस्ट बैंक और ईस्टर्न जेरूसलम के, वो पीएलओ को प्रदान कर दिए, उसको त्याग कर दिए। अब ये है ट्विस्टिंग चीज।
इसके बाद आता है ऑस्लो अकॉर्ड। ये सबसे इंपॉर्टेंट अकॉर्ड है, ये UPSC में डायरेक्टली भी पूछा जा सकता है। इसमें क्या हुआ, israel और पीएलओ ने ऑफिशियली रिकॉग्नाइज किया एक दूसरे को और कहा कि हम वायलेंस यानी हिंसा को स्वीकार नहीं करेंगे, उसका माध्यम से एक दूसरे को परेशान नहीं करेंगे। इस ऑस्लो अकॉर्ड ने फिलिस्तीनियन अथॉरिटी की स्थापना की, जिसे कि गाजा स्ट्रिप और वेस्ट बैंक के कुछ क्षेत्र में ऑटोनॉमी मतलब स्वायत्तता दी गई। israel ने इसको एक्सेप्ट किया। अब बात उसके बाद धीरे धीरे शुरू होती है इश्यू की। 2005 में क्या किया, israel ने अपने एक तरफा तरीके से ज्यूज को गाजा के सेटलमेंट है वहां से वापस बुलाना शुरू किया, लेकिन इसके साथ साथ जो उसने बॉर्डर के ऊपर कंट्रोल था, ब्लॉकेड था, उस पे बनाए रखा, उस कंट्रोल को टाइट कंट्रोल रखा। ऐसा नहीं कि कोई भी फिलिस्तीनियन या हमास या कोई भी एक्टिविटी करता रहे, उसने लोगों को तो अपने बुला लिया अपने क्षेत्र में, बट वहां टाइट कंट्रोल बनाए रखा। अब आप देखिए इंटरेस्टिंग चीज है, पीएलओ की जगह फिलिस्तीनियन अथॉरिटी जो थी वहां पे जो इलेक्शन हुआ वहां हमास ने एक विक्ट्री स्कोर की और इससे क्या हुआ, फिलिस्तीन हाउस को डिवाइड कर दिया उसने, फटाह मूवमेंट और जो कि रिप्रेजेंट की गई थी मोहम्मद अब्बास द्वारा और हमास के मध्य। से क्या उनका जो आंदोलन था वो कमजोर हो गया जब दो भागों में बट गया। जो 2007 में हम देख ही सकते हैं कि फिलिस्तीन मूवमेंट स्प्लिट्स हो गई और उसके बाद से इस तरह की गतिविधियां हैं वो कंटिन्यूअसली चली जाती हैं। तो ये बेसिक छोटी सी स्टोरी थी israel फिलिस्तीन बात की। पॉइंट केवल इतना है, जमीन की लड़ाई है, अपने देश की लड़ाई है, दोनों अपना अपना देश मानते हैं। अब बात आती है कि हम ये जो टू स्टेट सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, इससे रिस्क क्या क्या आती है। इसके कई डायमेंशन मैंने रखे हैं, अलग अलग डायमेंशन है, आप जो अपने उत्तर में लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। पहला एक ईरानियन एंगल है। अभी क्या हुआ है कि ईरान में ईरानियन कमांडर थे जो सोलेमानी, उनको यूएस ने उड़ा दिया बम्बार्डिंग करके, तो इसने जो टेंशन थी ईरान की तरफ से वो बढ़ा दी है। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि इसराइल फिलिस्तीन विवाद केवल दो देशों का विवाद नहीं है, बल्कि ये एक तरह की गल्फ की एक कोल्ड वॉर है, मिडिल ईस्ट रीजन की एक कोल्ड वॉर है, जिसमें कि ईरान और सऊदी अरेबिया आपस में लड़ रहे हैं। यद्यपि छोटी बट लीथल मिलिट्री ग्रुप्स इसके चक्कर में उत्पन्न हो गए हैं, जैसे हौदी रेबल्स हैं यमन में, वो भी शुरू हो गए हैं और इन्होंने बड़ी ताकतें अपना ली हैं, जिससे कि जो रीजन है, जो क्षेत्र है, वहां बहुत ज्यादा दिक्कतें हो गई हैं। इसके साथ साथ थर्ड इंटीफीडा, इंटीफाडा, मैंने अभी आपको इंटीफाडा बताया कि जो फिलिस्तीनी लोगों का आंदोलन था, जो क्रांति थी, उसे इंटीफाडा कहा जाता है। अब यह माना जाता है कि अगर टू स्टेट सॉल्यूशन का किया जाता है तो ये थर्ड, दो इंटीफाडा हो चुके, थर्ड इंटीफाडा में रिजल्ट कर सकता है और ये पीसफुल रेजिस्टेंस जो है वो एक्सट्रीम वायलेंस में भी कन्वर्ट हो सकता है। इसके साथ साथ एक चौथी प्रॉब्लम है कि जो फिलिस्तीन है वहां पे जो सारे लीडरशिप है वो टू स्टेट सॉल्यूशन को कम सपोर्ट करता है। एक्चुअली जो टू स्टेट सॉल्यूशन है वो Palestine nationalist in West Bank के द्वारा तो सपोर्ट होता है, बट गाजा की जो लीडरशिप है, जैसे कि हमास भी जिसमें एक्टिव है, वो israel को स्वीकार नहीं करता और वहां प्रॉब्लम देता है। इसके साथ साथ बॉर्डर्स की चुनौती है कि किस तरीके से इन बॉर्डर्स को, जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि तीन पार्ट में, इतने पार्ट्स में डिवाइड है, इसको क्लियर बॉर्डर करना it's a very tough job कि ये पार्ट किसके पास है, ये पार्ट किसके पास है और ये पार्ट किसके पास जाएगा। तो इन चीज को क्लियर करना बड़ा ही टफ है। और तीस चौथी नेक्स्ट चीज आती है जेरूसलम। अब जेरूसलम पे हर साइड अपना कब्जा बताती है और कहती है कि ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हमारे रिलीजियस वर्शिप का क्षेत्र है। अब इसका डिवीजन जो है it is very difficult. और साथ में अभी इंटरेस्टिंगली क्या हुआ, ट्रंप साहब के दौरान israel ने डिक्लेयर किया कि जेरूसलम अपना हमारा कैपिटल है और उसे यूएसए द्वारा सपोर्ट मिला। इससे क्या हुआ कि सिचुएशन जो थी उस क्षेत्र में बड़ी टिपिकल हो गई। अब नेक्स्ट प्रॉब्लम आती है रिफ्यूजीज की। फिलिस्तीन, कई सारे फिलिस्तीनी थे जिन्होंने israel को छोड़ा था, वो अपने घर वापस आना चाहते हैं, जो कि वर्तमान में israel हो गया, लेकिन आज के 50-60 साल पहले जो था वो तो फिलिस्तीनी था। बट israel इस चीज के अगेंस्ट है और वो इन इन जो रिफ्यूजीज हैं उनको लेना नहीं चाहता है। अगली प्रॉब्लम जाने मैंने पहले भी बताया कि फिलिस्तीन में पॉलिटिकल लीडरशिप की डिवाइड है और साथ ही साथ israel में भी ऐसा है, जैसे अब वर्तमान में बेनेट जी जो है वो फार राइट विंग है, लेकिन वो जो पार्टी है आठ आठ पार्टियों की जो सरकार बनी है उसमें कई लेफ्ट विंग के भी हैं, कई फिलिस्तीन सपोर्टर भी हैं, तो वहां पे भी लीडरशिप में चैलेंजेस आ जाते हैं। अब बात करते हैं global stand on Israel Palestine conflict की। नियरली 83%, लगभग आप ये मानिए कि 170 के आसपास जो देश हैं, वर्ल्ड कंट्रीज हैं, वो ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करती हैं israel को एज ए सोवरन स्टेट और उसके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन रखती हैं। लेकिन साथ ही साथ वो फिलिस्तीन के साथ सिंपैथेटिक भी हैं कि फिलिस्तीन का भी कुछ कल्याण होना चाहिए। अब बात करते हैं कि दोनों पार्टीज क्या चाहती हैं। दोनों पार्टीज ये चाहती है, फिलिस्तीन चाहती है कि israel जो है एक्सपेंशनरी जो एक्टिविटीज है उनको बंद करे, जो अपनी जो क्षेत्र ज्योग्राफी जो बढ़ाता जा रहा है जियो तो उसको बंद करे और रिट्रीट टू प्री 96 बॉर्डर्स। आप ये देखिए, मैंने आपको दिखाया कि ये है 96 के टाइम पे ये स्टेटस है, तो वो कहते हैं कि इससे पहले वाले जो स्टेटस है आप इस पे वापस आ जाओ। अब अगली जो चीज है वो जो चाहते हैं वो ये है कि एक सोवरन स्टेट फिलिस्तीन की बने वेस्ट बैंक में और गाजा में, जिसमें कि ईस्ट जेरूसलम उसकी कैपिटल हो। फिलिस्तीन इसके साथ साथ जानता है कि फिलिस्तीन रिफ्यूजी हैं जिन्होंने अपने घर खोए थे 1948 में, उन्हें वापस जाने दिया जाना चाहिए। और सीधी सीधी बात है, israel चाहता है कि एक जूइश स्टेट हो और फिलिस्तीन रिफ्यूजी जो हैं वो फिलिस्तीन में ही रहे, israel में वापस नहीं आए। तो ये एक बड़ा चैलेंज है इस तरीके की जो डिजायर्स हैं, इस तरीके की जो विशेष हैं उनको एक्सेप्ट करना। अब मैं आपको बताता हूं INDIA का स्टैंड क्या है।
India was one of the few countries to oppose UN partition plan in November 1947 में यूएन जो प्लान दिया था, हमने उसको इनिशियली मना किया था। हमारा खुद का वर्तमान जो स्वतंत्रता आंदोलन के समय हमारा जो अनुभव रहा था, दो भागों में बांटना किसी देश को, उसके तुरंत कुछ महीनों बाद ये प्लान था, इसलिए हमने उसका समर्थन नहीं किया। आने वाले दशकों में भी हमने फिलिस्तीन कॉज का सपोर्ट किया और israel से जो हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशन थे हमने उनको कंटिन्यू नहीं किया और विदहेल्ड किया हमने उनको। बट 1950 में यद्यपि हमने israel को रिकॉग्नाइज तो किया, लेकिन भारत पहली नॉन अरब कंट्री, अभी देखिए बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, पहली नॉन अरब कंट्री है जिसने फिलिस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन को भी पहचान जो थी वो स्वीकार करी थी और उससे ही फिलिस्तीनियन लोगों का सोल रिप्रेजेंटेटिव माना था। भारत उन पहली कंट्रीज, उन शुरुआत की कंट्रीज में था जिसने 1988 में फिलिस्तीन का जो स्टेटहुड का जो कॉन्सेप्ट है उसको मान्यता दी थी। अब ये रीसेंट टाइम में जो बड़ा ट्विस्टिंग मैटर आया वो भी देखने लायक कि 2014 में यूएनएचआरसी का रेजोल्यूशन था तो israel के human rights violation in Gaza में हमने उसका समर्थन किया था, लेकिन 2015 में हम उससे एब्सटेन, मतलब हमने उसमें वोट नहीं किया था israel के अगेंस्ट। तो देखिए 2014 में हमने israel के अगेंस्ट वोट किया, 2015 में हमने वोट नहीं किया। और लिंक वेस्ट पॉलिसी जो थी उसमें INDIA ने डी हाइफनेटेड कर दिया इसकी relationship with Israel and Palestine in 2018। ये एक बहुत ही बड़ा कदम था। डी हाइफनेशन क्या होता है? डी हाइफनेशन का मतलब है कि दो देशों को एक साथ न देखना, कि israel से हमारा व्यक्तिगत अलग संबंध होंगे और फिलिस्तीन से हमारे अलग संबंध होंगे। पहले क्या होता था कि हमारे israel से जो संबंध थे वो फिलिस्तीन के साथ जो संबंध है उस पर प्रभावित थे, निर्भर। लेकिन 2018 के बाद से जो हमारी लीडरशिप थी, जो हमारी फॉरेन पॉलिसी थी, उसमें डी हाइफन कर दिया कि दोनों अलग अलग देश हैं, दोनों अलग अलग देशों के साथ हम अपनी राष्ट्रीय हितों की पूर्ति के लिए हम अपने संबंध बनाएंगे। ऐसा ही अमेरिका ने भी INDIA और पाकिस्तान को डी हाइफन कर दिया है कि, तो ये बहुत ही बड़ा कदम था israel के साथ और फिलिस्तीन के साथ डी हाइफन करना। जून 2019 में, जून 2019 में israel एक रिजोल्यूशन लेके आया जो कि फिलिस्तीन नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन था, उसे कंसल्टेटिव स्टेटस देने के अगेंस्ट था। INDIA ने उसके समर्थन में वोट किया। एक बात यहां ध्यान रखने की है, यद्यपि हमने फिलिस्तीन के स्वयं निर्णय के सिद्धांत और उनको नैतिक समर्थन तो दिया ही है, लेकिन हमने साथ ही साथ israel के साथ जो है हमारे सैन्य संबंध, आर्थिक संबंध और अन्य रणनीतिक संबंधों पर भी ध्यान दिया और हम उनके साथ बेहतर संबंध बनाते जा रहे हैं। इसी के साथ दोस्तों, अगर और कोई इस पे सवाल हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हम उन सवालों को कोशिश करेंगे कि अगला एक वीडियो बनाएं जिनमें उन सवालों को मैं कवर करूं कि जो भी आपके israel फिलिस्तीन विवाद से संबंधित हैं। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।